आइए जानते हैं आज की कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। उससे पहले एक नजर आज के हेडलाइंस पे। बिहार में तलवार की धार पर सांसदों के टिकट, तीसरी लिस्ट में अश्विनी चौबे। राजस्थान में कांग्रेस नेता अमीन पठान गिरफ्तार, पत्नी पर भी एफआईआर, चार महीने पहले ही छोड़ी थी बीजेपी। धोनी की चेन्नई सुपर किंग्स ने भी इलेक्टोरल बॉन्ड से किया दान, जाने किस पॉलिटिकल पार्टी को दिया सबसे ज्यादा डोनेशन। एलविश यादव को जेल, 20 एमएल जहर की एफएसएल रिपोर्ट और सलाखों के पीछे पहुँचा यूट्यूबर। फ्लिपकार्ट को ऑर्डर कैंसिल करना पड़ा भारी, कस्टमर को देने पड़े दस हजार। होली से पहले आसमान से बरसेगी मुसीबत, गरज के साथ बारिश, ओले भी गिरेंगे। यूक्रेन ने एक बार फिर रूस पर किया ड्रोन हमला, रिफाइनरी में लगी आग। सुसाइडल था पायलट, ले ली दो सौ उनचालीस यात्रियों की जान। बॉक्स ऑफिस पर अजय माधवन की शैतान का बोलबाला, 100 करोड़ के क्लब में की एंट्री। और आरसीबी की लड़कियों ने कर दिया कमाल, अब विराट कोहली एंड ब्रिगेड पर आईपीएल में बढ़ेगा दबाव। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, इसके बावजूद बिहार में किसी भी दल ने उम्मीदवारों की घोषणा नहीं की। सूबे में फिलहाल इंडिया गठबंधन और एनडीए सीट शेयरिंग के लिए फॉर्मूला तैयार करने में लगे हैं। इसके चलते अभी तक यह भी साफ नहीं हो सका है कि राज्य में किस पार्टी के किस नेता के टिकट पर कैंची चलेगी। कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी में आधा दर्जन से ज्यादा सांसदों के टिकट पर तलवार लटकी हुई है। वहीं जनता दल यूनाइटेड में ज्यादा बदलाव की उम्मीद नहीं है। सूत्रों के मुताबिक सीट बंटवारे को लेकर एनडीए और इंडिया अलायंस सोमवार को बैठक करने वाले हैं, जिसके बाद दोनों ही गठबंधन में शामिल दल उम्मीदवारों की घोषणा कर देंगे। राजस्थान में फार्म हाउस को वन भूमि पर अतिक्रमण के रूप में चिन्हित करने पहुँचे सरकारी दल को कथित तौर पर रोकने के लिए कांग्रेस नेता अमीन पठान को रविवार को गिरफ्तार किया गया। बीजेपी में 25 साल तक रहने के बाद अमीन पठान पिछले साल नवंबर में कांग्रेस में शामिल हुए थे। अमीन पठान कांग्रेस की राजस्थान इकाई के महासचिव हैं। अनंतपुरा थाने के क्षेत्राधिकारी भूपेंद्र सिंह ने बताया कि अमीन पठान, उनकी पत्नी रजिया पठान और एक दर्जन से अधिक अन्य लोगों पर सरकारी अधिकारियों के साथ दुर्व्यवहार करने, आपराधिक बल का प्रयोग करने और सरकारी काम में बाधा डालने का आरोप है।
इलेक्टोरल बॉन्ड की डिटेल सार्वजनिक होने के बाद हर रोज इसे लेकर नई जानकारी सामने आ रही है। बॉन्ड की डिटेल से ये भी मालूम चल रहा है किन कंपनियों की तरफ से इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए कब कब किस राजनीतिक दल को फंडिंग दी गई है। इसी कड़ी में चेन्नई सुपर किंग्स का नाम भी इलेक्टोरल बॉन्ड की लिस्ट में सामने आया है। चेन्नई सुपर किंग्स को Chennai super Kings cricket limited नाम की कंपनी चलाती है, जिसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इंडिया सीमेंट है। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान एम एस धोनी आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स के वर्तमान कप्तान हैं। धोनी की टीम का स्वामित्व रखने वाली कंपनी ने तमिलनाडु की अखिल भारतीय अन्ना द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम यानी ए आई ए डी एम के को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए पैसा दिया है। द हिंदू की रिपोर्ट के मुताबिक ए आई ए डी एम के को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए 6.5 करोड़ रुपए मिले हैं। इसमें से ज्यादातर पैसा चेन्नई सुपर किंग्स लिमिटेड से आया है। उत्तर प्रदेश के नोएडा में यूट्यूबर एलविश यादव की गिरफ्तारी सुर्खियों में है। नोएडा पुलिस ने पूरी तैयारी कर एलविश को पूछताछ के लिए रविवार को बुलाया था। उनके आने पर भीड़ न जुटने पाए, इसके लिए गोपनीय तौर पर सेक्टर 113 थाना एरिया के फार्म हाउस पर बुलाया गया। इससे पहले पुलिस ने 7 नवंबर को भी उसे पूछताछ के लिए सेक्टर 20 थाने में रात को बुलाया था। उस समय करीब 3 घंटे की पूछताछ के बाद उसे जाने दिया था। इसके बाद पुलिस ने एलविश यादव पर हाथ नहीं डाला था। सूत्रों की माने तो इस बार पुलिस ने एलविश को यह कहकर बुलाया था कि यह अंतिम पूछताछ है और तुम्हें कुछ नहीं होने वाला। दूसरी तरफ सपेरों से बरामद 20 एम एल लिक्विड के सांप के जहर होने की एफएसएल रिपोर्ट फरवरी में आने के बाद पुलिस ने अपनी तैयारी पूरी कर ली थी। फ्लिपकार्ट अक्सर सेल का आयोजन करता है और कई ऑफर्स, डील और डिस्काउंट आदि से अट्रैक्ट करता है। कुछ ऐसे ही ऑफर से आकर्षित होकर एक कस्टमर ने आईफोन खरीदा था, लेकिन फ्लिपकार्ट ने बाद में उसे कैंसिल कर दिया। इसके बाद फ्लिपकार्ट को पेनल्टी के रूप में दस हजार रुपए का जुर्माना भरना पड़ा। आइए पूरा मामला जानते हैं। उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग ने फ्लिपकार्ट को अनुचित व्यापार व्यवहार अपनाने का दोषी पाया है। इसके बाद आयोग ने आदेश दिया है कि वह कस्टमर को दस हजार रुपए का भुगतान करें, क्योंकि आईफोन का ऑर्डर रद्द करने पर ग्राहक को मानसिक यातना झेलनी पड़ी है। देश में कई राज्यों में इस समय मौसम का मिजाज बदल रहा है। फिलहाल देश में एक ट्रफ रेखा दक्षिण ओडिशा से उप हिमालयी पश्चिम बंगाल और सिक्किम तक झारखंड और दक्षिणी पश्चिम बंगाल होते हुए गुजर रही है। वहीं दूसरी ट्रफ रेखा मराठवाड़ा से आंतरिक कर्नाटक और तमिलनाडु होते हुए कोमोरिन क्षेत्र तक फैली हुई है। साथ ही 18 मार्च से एक ताजा पश्चिम विक्षोभ पश्चिमी हिमालय क्षेत्र को प्रभावित करने की संभावना है। भारत मौसम विज्ञान विभाग का मानना है कि इसके कारण मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा।
मौसम विभाग के अनुसार पूर्वी और मध्य भारत के कुछ हिस्सों में 18 से 21 मार्च तक बिजली, ओलावृष्टि और मध्यम से भारी बारिश के साथ आंधी आने की संभावना है। साथ ही आईएमडी ने कई जगहों पर ओले गिरने की भी भविष्यवाणी की है। आने वाले कुछ दिनों में जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड हल्की बारिश या बर्फबारी हो सकती है। रूस और यूक्रेन के बीच लंबे समय से युद्ध जारी है। इसी बीच यूक्रेन ने एक बार फिर रूस पर हमला कर दिया। हमले में एक किशोर सहित दो लोगों की मौत हो गई। रूसी अधिकारियों ने बताया कि क्रास्नोडार क्षेत्र में स्थित एक रिफाइनरी पर यूक्रेन ने हमला किया है, जिससे वहां आग लग गई। हालांकि अग्निशमन विभाग ने कुछ देर में उसे बुझा दिया। रिफाइनरी में आग लगने के कारण एक कर्मचारी को दिल का दौरा पड़ गया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। अधिकारियों की माने तो यूक्रेन कुछ दिनों से लगातार रूस की रिफाइनरी और तेल डिपो को निशाना बना रहा है। आज से करीब एक दशक पहले साल 2014 में पूरी दुनिया उस वक्त हैरान रह गई थी जब एम एस तीन सौ सत्तर विमान रहस्यमयी तरीकों से लापता हो गया। इसे एविएशन के इतिहास का सबसे बड़ा रहस्य बताया गया। विमान में दो सौ उनचालीस यात्री सवार थे। उनके साथ क्या हुआ कोई नहीं जान पाया, मगर अब इस मामले में एक हैरान कर देने वाली बात सामने आई है। ब्रिटिश और बोइंग 777 पायलट ने दावा किया है कि पायलट के टेक ऑफ डॉक्यूमेंट्स इस बात का सबूत है कि पायलट ने सामूहिक हत्या और आत्महत्या की योजना बनाई थी। इंडिपेंडेंट यूके की रिपोर्ट के अनुसार एक्सपर्ट साइमन हार्डी का मानना है कि मलेशियाई एयरलाइंस के फ्लाइट प्लान और टेक्निकल लोग से कार्गो में आखिरी वक्त में 3000 किलोग्राम ईंधन और अतिरिक्त ऑक्सीजन सहित अन्य बदलावों का पता चलता है, जो बताता है कि कैप्टन जहरी अहमद शाह ने विमान को लापता करने का सोच लिया था। अजय देवगन और आर माधवन की फिल्म शैतान को रिलीज हुए समय हो गया है, लेकिन इस फिल्म ने आज भी बॉक्स ऑफिस पर अपनी जगह बनाई हुई है। हॉरर फिल्म शैतान को लोग बहुत पसंद कर रहे हैं और इसी वजह से ये हर दिन शानदार कमाई कर रही है। शैतान 10 दिन के साथ अपने बजट से ज्यादा की कमाई कर चुकी है। फिल्म ने हाल ही में रिलीज हुई फिल्मों को भी कमाई के मामले में पीछे छोड़ दिया है और 100 करोड़ के क्लब में शामिल हो गई है। शैतान में अजय देवगन और आर माधवन के साथ ज्योतिका लीड रोल में नजर आई हैं। ये गुजराती फिल्म वस का हिंदी रीमेक है। वस को बहुत ही कम लोगों ने देखा है, इस वजह से ही शैतान की कहानी लोगों को नई लग रही है। शैतान ने तभी 10 दिनों में 100 करोड़ का आंकड़ा भी पार कर लिया है।
महिला प्रीमियर लीग 2024 सीजन में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने इतिहास रच दिया है। रविवार को खेले गए फाइनल मुकाबले में आरसीबी ने दिल्ली कैपिटल्स को आठ विकेट से हराकर खिताब का सूखा खत्म कर दिया। स्मृति मंधाना की कप्तानी वाली आरसीबी टीम की लड़कियों ने वो कर दिखाया है जो Virat Kohli and brigade Indian Premier League के 16 सीजन में भी नहीं कर सकी। यह डब्ल्यूपीएल का दूसरा सीजन था जिसे आरसीबी ने जीता है। पहले सीजन में मुंबई इंडियंस चैंपियन बनी थी। दोनों ही बार दिल्ली कैपिटल्स को फाइनल में हार का सामना करना पड़ा है, मगर महिलाओं के खिताब जीतने से अब कोहली एंड ब्रिगेड पर आईपीएल में दबाव बढ़ने वाला है। दरअसल आईपीएल में अब तक 16 सीजन हो चुके हैं और आरसीबी टीम ने एक बार भी खिताब नहीं जीता है। विराट कोहली ने 2013 से 2021 तक आरसीबी की कप्तानी की है। इस दौरान आरसीबी एक ही बार आईपीएल फाइनल खेल सकी है।